विश्वास एक ऐसी चीज़ है जो बड़ी से बड़ी असंभव चीज़ को भी संभव कर देती है और अगर विश्वास खुद पर हो तो कोई भी असंभव नहीं होता। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को मेरे YouTube channel Anyshorts&Blogs पर। आप सब कैसे हैं? आशा करती हूँ अच्छे और स्वस्थ होंगे। मैं भी अच्छी हूँ आप सभी की दुआ और आशीर्वाद से। और आज की कहानी है विश्वास। तो चलिए वीडियो को देर ना करते हुए शुरू करते हैं। इससे पहले वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और जो मेरे चैनल पर नए हैं वो चैनल को subscribe kare ताकि मैं कोई भी कहानी वीडियो लाऊं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। हर सक्सेसफुल आदमी के पीछे एक कहानी होती है जो उसके नाकामयाबी को किनारे करते हुए जीवन के कठिन रास्तों में चलने का साहस देती है। ये प्रेरक कहानियां ना केवल हमें प्रेरित करती है बल्कि ये भी सिखाती है कि असफलताओं के बावजूद कैसे निरंतर प्रयास से सफलता प्राप्त की जा सकती है। तो चलिए कहानी को शुरू करते हैं, जो ना केवल आपकी सोच को सकारात्मक बनाएंगे बल्कि आपको अपने सपनों को पूरा करने के लिए प्रेरित भी करेंगे। असंभव कुछ भी नहीं होता, Biswas Agar Khud Pe Ho To। एक बार की बात है, एक गांव में एक व्यक्ति रहता था। उसे टीबी का बुखार था। वो अपना इलाज कराने के लिए वो अपने पास के कस्बे में एक वैद्य जी के घर पहुंचा। घर पहुंचने के बाद उसे पता चला कि वैद्य जी खेत में काम करने के लिए गए हुए हैं। वो व्यक्ति वैद्य जी को ढूंढते ढूंढते खेत में पहुंच गया। खेत में पहुंचकर उसने सारी बात वैद्य जी को बताई। सब कुछ जानने के बाद वैद्य जी ने सोचा एक दवाई लिखकर दे देता हूँ, लेकिन खेत में ना पेपर था और ना ही पेन। अब वैद्य जी को समझ नहीं आ रहा था कि वो दवाई लिखकर कैसे दे। तभी उनकी नज़र एक लाल ईंट पर पड़ी। उन्होंने उस ईंट पर मिट्टी के टुकड़े से दवाई लिखकर उस आदमी को दिया और कहा, ये दवाई ले लेना और इसे पानी में घोलकर पीना। समस्या ये थी कि वो आदमी अनपढ़ था, उसे वैद्य जी की बात पूरी तरह से समझ नहीं आई। वो उस ईंट को लेकर घर चला गया। तीन महीने बाद वो व्यक्ति वापस वैद्य जी के पास आया और बोला, वैद्य जी, आपने जो दवाई दी थी उसमें से मैं आधे से ज़्यादा ठीक हो गया। अगर आप वो दवाई मुझे फिर से दे दो तो मैं पूरी तरह से ठीक हो जाऊंगा। वैद्य जी ने कहा, मैंने तुम्हें दिया तो था। वो व्यक्ति कहता है, ईंट तो हमारे घर में भी बहुत है, पर आपने जो उस ईंट पर मंत्र फूंक के दिया था वो दे दो, मेरा काम बन जाएगा। वैद्य जी हैरान रह गए। जब उन्होंने पूरी बात पूछी तो पता चला कि वो व्यक्ति पिछले तीन महीने से उस ईंट को ही पानी में घोलकर पी रहा था, लेकिन वैद्य जी ने उसे फिर भी कुछ नहीं बताया। जानते हो क्यों? क्योंकि उसे इलाज पर पूरा भरोसा था कि वो ठीक हो जाएगा। वैद्य जी ने फिर से एक ईंट ली और मिट्टी से उस ईंट पर दवाई का नाम लिखकर दे दिया। वो व्यक्ति कुछ समय बाद पूरी तरह से ठीक हो गया। दोस्तों, ये कहानी है तो बहुत छोटी सी, लेकिन इसमें बहुत बड़ी सीख छुपी हुई है। अगर हमें किसी भी चीज़ पर पूरी तरह से भरोसा है तो वो चीज़ होकर ही रहेगी। जैसे उस व्यक्ति को वैद्य जी के इलाज पर पूरा भरोसा था और वो उस इलाज से ठीक भी हो गया। तो यही चीज़ हमारी ज़िंदगी में भी लागू होती है। अगर आपको अपने सपनों पर पूरा भरोसा है तो वो एक ना एक दिन जरूर पूरा होगा। बस अपने सपनों पर भरोसा रखना और ईमानदारी से मेहनत करते रहना, देखना एक ना एक दिन आपके सपने जरूर पूरे होंगे। विश्वास एक ऐसी चीज है जो किसी भी असंभव काम को संभव कर सकती है। विश्वास अगर आपको एक पत्थर की मूर्ति पर है तो वो आपकी बड़ी से बड़ी मनोकामना भी पूरी कर सकती है।
तो दोस्तों, मेरा ये छोटा सा कहानी वीडियो आप सभी को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जैसे कि मैंने पहले बताया था शुरुआत में कि जो मेरे चैनल पर नए हैं वो चैनल को subscribe करें, तो प्लीज़ आप लोग याद से चैनल को subscribe कर दीजिए और वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और आपका लाइक शेयर कमेंट मेरे को उत्साह करता है और अच्छे अच्छे video's लाने के लिए। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी को बाय बाय। अपना स्वस्थ मस्त रखो, स्वस्थ रहो।
बाय बाय।